हमारे पास MS Word की ये 10 फाइलें हैं और हमें इन दसों फाइलों को केवल एक ही MS Word की फाइल में मर्ज करना है। तो हम क्या करते हैं, नॉर्मली हम एक एक करके सभी फाइलों को ओपन करते हैं और ओपन करने के बाद में कंट्रोल ए के द्वारा उनको सेलेक्ट करते हैं और सेलेक्ट करने के बाद में कंट्रोल सी से हम उनको कॉपी करते हैं और कॉपी करने के बाद में हमारी नई फाइल के अंदर कंट्रोल we के द्वारा उसको पेस्ट करते हैं। तो इस तरीके की प्रोसेस हमें सभी फाइलों के अंदर दोहरानी पड़ती है, जिससे हमारा बहुत सारा समय बर्बाद हो जाता है। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिसके द्वारा आप केवल एक मिनट से भी कम के समय में इन सभी फाइलों को एक ही फाइल के अंदर मर्ज कर सकते हैं। तो कैसे? तो देखिए, सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमारे MS Word के पेज को ओपन कर लेते हैं। ये देखो, यहां से हमने MS Word को ओपन कर लिया। यहां से हम ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे क्लिक किया। अब ब्लैंक डॉक्यूमेंट में आने के बाद में हम कहां जाएंगे, इंसर्ट टैब के अंदर जाएंगे। इंसर्ट टैब में जाने के बाद में ये देखो, इधर हमारा क्या है, ऑब्जेक्ट है। अब आप जो MS Word का वर्जन यूज कर रहे हो, अगर उसमें ऐसे फीचर्स नहीं है या वो आपका ओल्ड वर्जन है या 2010 यूज कर रहे हो, क्योंकि मेरा जो MS Word का जो वर्जन है ये 2021 है, तो मैं आपको देखो 2010 के अंदर भी बता देता हूं। यहां से हम इसको मिनिमाइज करते हैं और यहां से देखो हमारे पास ये 2010 वर्जन भी है, जिसके अंदर हम कहां जाएंगे, इंसर्ट टैब के अंदर जाएंगे और यहां से ये देखो ये रहा ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट के पास में जो एरो का जो साइन है उसके ऊपर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में सबसे पहले ऑब्जेक्ट और उसके बाद में क्या है, टेक्स्ट फ्रॉम फाइल। तो हम किसके ऊपर क्लिक करते हैं, टेक्स्ट फ्रॉम फाइल के ऊपर क्लिक करते हैं। ये देखो, अब हमारी जो फाइलें थी वो कहां थी, डेस्कटॉप के ऊपर थी। तो डेस्कटॉप पे चले गए और डेस्कटॉप पे क्या था, न्यू फोल्डर के नाम से थी। ये देखो ये रही। हम इसको क्या करते हैं, ओपन करते हैं डबल क्लिक करके। ये देखो ओपन हो चुका। अब हमारी जो फाइलें हैं वो ऑलरेडी देखो हमने 1 2 3 4 के क्रम में यहाँ पे सेट कर रखी है। अगर आपकी जो फाइलें हैं वो क्रम में नहीं है तो आप एक बार सबसे पहले उन फाइलों को क्या करो, क्रम में व्यवस्थित कर लीजिएगा, जिससे क्या होगा, वो सभी फाइलें क्रम के अंदर ही यहां पर मर्ज हो जाएंगी। यहां पर एक फाइल के ऊपर हम क्या करते हैं, क्लिक करते हैं और फिर उसके बाद में क्या करें, कंट्रोल ए के द्वारा सभी को सिलेक्ट कर लेते हैं। कंट्रोल ए के द्वारा सभी फाइलें सिलेक्ट हो चुकी है हमारी। अब हम क्या करते हैं, यहां से इंसर्ट कर लेते हैं उनको। ये देखो, ये देखो कितने पेज आ चुके हैं हमारे, 52। ये देखो सभी फाइलें हमारी मर्ज हो चुकी हैं। तो देखा आपने, हमारा जो घंटों का काम था वह हमने केवल एक मिनट से भी कम के समय में पूरा कर लिया। तो दीजिए हमें इजाजत, जल्द मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।